नमस्कार, InKhabar में आपका स्वागत है। 10 फरवरी से शुरू होने वाले चुनाव को लेकर के कांग्रेस ने अपनी पहली सूची जारी कर दी है। 125 उम्मीदवारों की लिस्ट प्रियंका गांधी ने जारी की है, जिसमें कि 50 महिलाओं को टिकट दिया गया है। यानी कि उन्होंने अपना ये वायदा निभाया है कि 40 परसेंट टिकट महिलाओं को दिया जाएगा। 50 के आसपास जो है यंगस्टर्स हैं, यानी कि युवा पे और महिलाओं पे उनका जोर है, पहली बात। दूसरी बात कि जो लिस्ट जारी हुई है उसमें उन्नाव की रेप पीड़िता की मां को भी उन्होंने टिकट दिया है, यानी कि महिलाओं के न्याय के लिए जो आवाज़ उठाई थी उसका ध्यान पूरा रखा गया है इस पहली सूची में। और किसको किसको कहाँ से जो मेन लोग हैं उनको टिकट दिया गया है, सुनिए जरा इस पर एक रिपोर्ट।
प्रियंका गांधी ने पहली लिस्ट जो जारी की है उसमें पार्टी के वरिष्ठ नेता और पूर्व केंद्रीय मंत्री सलमान खुर्शीद की पत्नी लुईस खुर्शीद को उम्मीदवार बनाया गया है फर्रुखाबाद से। प्रतापगढ़ जिले की रामपुर खास सीट से आराधना मिश्रा मोना को टिकट दिया गया है, ये प्रमोद तिवारी की बेटी हैं। वहीं शाहजहांपुर से आशा वर्कर पूनम पांडे को मौका दिया गया है, जबकि नोएडा से पंखुड़ी पाठक को उतारा गया है। उन्नाव से जो रेप पीड़िता है उनकी मां को मैदान में उतारा गया है और ये संदेश देने की कोशिश की गई है कि जिस बेटी के साथ अत्याचार हुआ उसके परिवार के साथ, उसके मां के साथ कांग्रेस खड़ी है। सोनभद्र नरसंहार के पीड़ितों में से एक रामराज गुण को भी टिकट दिया गया है। इसी तरीके से आशा बहनों ने कोरोना में बहुत काम किया लेकिन उन्हें पीटा गया, उन्हीं में से एक पूनम पांडे को भी टिकट दिया है। सदफ जाफर ने सी ए एन आर सी के समय बहुत संघर्ष किया था, सरकार ने उनका फोटो पोस्टर में छपवा कर उन्हें प्रताड़ित किया। और प्रियंका गांधी बोल रही कि उनका संदेश यही है कि जिनके साथ अत्याचार हुआ है तो आप अपने हक के लिए लड़े, कांग्रेस ऐसी महिलाओं के साथ है।
तो जैसा कि आपने सुना, अब कांग्रेस ने शुरुआत की है, बीजेपी केंद्रीय चुनाव समिति की बैठक चल रही है। पहले चरण का मतदान जो है वो 10 फरवरी को है। आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश में 7 चरणों में चुनाव होना है, जबकि पंजाब, Uttarakhand और Goa में एक चरण में चुनाव होना है और Manipur में 2 चरणों में चुनाव होना है। जैसे इसको लेकर और अपडेट मिलेगा आपसे साझा करेंगे। रहिए ना बेखबर, देखते रहिए InKhabar. Thank.
InKhabar चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन।